जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम साथियों। आज हम teaching aptitude के टॉप क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं। ये क्वेश्चन जो हैं आपको टारगेट करेंगे, यानी ये क्वेश्चन किसको टारगेट करके बनाए गए हैं, तो ये ओनली BSTC 2020 को टारगेट करके बनाए गए हैं। पीटीटी वाले इसे देख सकते हैं, आपको फायदा होगा इससे, कोई ऐसा नहीं है कि इससे नुकसान हो जाएगा। लेकिन ये टारगेट किसको किया गया है, तो ये BSTC को टारगेट किया गया है। चलिए मैं प्रश्न लेकर आता हूँ, तो आपके सामने प्रश्न ऐसे आएंगे। देखो बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न आने वाले हैं। इससे पहले क्या एक प्रश्न को देखो थोड़ा छोटा करना पड़ेगा, बहुत बड़ा प्रश्न है, ऐसा प्रश्न स्क्रीन पे भी नहीं मारा, तो बताओ आप इसका आंसर दे पाओगे क्या नहीं। तो इससे पहले मैं आपको एक एडिशनल जानकारी दे दूँ। देखो क्या है कि मैंने जो है ना, मैंने सोचा यार मेरे जो दोस्त हैं बहुत परेशान होते रहते हैं, तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने आपका शेड्यूल बना दिया है। शेड्यूल बना दिया है, इसका मतलब क्या हुआ, तो शेड्यूल बना दिया इसका मतलब ये हुआ कि मैंने आपकी समय सारणी बना दी। समय सारणी मैंने बनाते वक्त मैंने क्या की, ये ये आपको फुफाड़ी दिख रही होगी यहाँ पे, फुफाड़ी का मतलब होता है माइक जो है सूचना देने के लिए। ये मैंने बहुत अच्छा बनाने का प्रयास किया, मतलब बहुत अच्छा ढूंढा था लेकिन मिला ही नहीं आपको। तो मैंने क्या किया कि जैसी मिली वैसी लेके आ गया। शेड्यूल, शेड्यूल का मतलब मैंने जो अब क्या किया कि मैंने आपकी समय सारणी बना दी। समय सारणी बना दी। देखो पहला नंबर पे क्या है, हिंदी का टेस्ट जो है ना आपको ये मिलता है, आपको कितने बजे मिलेगा, सात बजे, सुबह की सात बजे रोजाना ही मिल जाएगा आपको इस चैनल पर। और rajasthan जीके, rajasthan जीके जो आपके BSTC में वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत बड़ा रोल निभा रहेगा। ये rajasthan जीके सिलेक्शन आपका मतलब अच्छा कॉलेज मिलने में और न मिलने में बहुत बड़ा किरदार निभाएगा। तो ये कौन निभाएगा, ये rajasthan जीके निभाएगा। तो ठीक है ना, इसका टेस्ट कब मिलेगा, तो साढ़े सात बजे, इसके जस्ट आधा घंटे बाद इसको क्या मिल जाएगा आपको, साढ़े सात बजे ये मिल जाएगा, सुबह की साढ़े सात बजे मिल जाएगा। फिर आता है हमारा teaching aptitude, जो ये क्या है, ये बहुत बड़ा किरदार निभा रहा है इसमें। ये आपको कितने बजे मिल जाएगा, तो ये आपको आठ बजे मिल जाएगा। तो हर आधे घंटे लार धाकड़ साइंस क्लासेस पर आपको क्या मिल रही है, टेस्ट सीरीज मिल रही है। तो आप कमेंट करके बताना आपको कैसा लग रहा है, और अगर यदि बहुत अच्छा लग रहा है और वीडियो में वास्तव में आपको मजा आ रहा है, क्वालिटी है, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर करेंगे। चलिए पहला प्रश्न लेकर आता हूँ मैं स्क्रीन पर, आप सब्सक्राइब तो कर ही लोगे, मेरे को पूरा विश्वास है आपके ऊपर। तो चलिए मैं पहला प्रश्न लेकर आता हूँ स्क्रीन पर। पहला प्रश्न आपको दिखाई दे रहा होगा सबको, जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए मुझे। तो प्रश्न क्या कहता है, देखो प्रश्न ये कहना कहता है आपसे, प्रश्न जो है आपसे प्रश्न नंबर एक है, ये कहता कहता है कि आपको अध्यापक कार्य क्यों पसंद है। सीधा सीधा प्रश्न आपसे ये पूछना चाहता है कि आप अध्यापक क्यों बनना चाहते हो, क्या क्या कारण है कि आप अध्यापक बनना चाहते हो, पुलिस वगैरह, पुलिस क्यों नहीं बनना चाहते हो, इंजीनियर क्यों नहीं बनना चाहते, डॉक्टर क्यों नहीं बन रहे हो, मतलब ऐसा पूछना चाहता है प्रश्न। देखो पहला ऑप्शन जो ये पूछना चाहता है कि बच्चे अध्यापक के सामने शैतानी नहीं करते हैं। वाह, ये भी ऑप्शन बहुत अच्छा है साहब, शैतानी नहीं करते हैं, बिल्कुल सही बात है। आपके माँ बाप ने आपको बताया कि सम्मानजनक व्यवसाय है, फिर ध्यान रखना आपको इसमें रुचि है, इसमें व्यक्ति खूब पढ़ता रहता है। तो कोई तो सोच रहा होगा कि हाँ गुरुजी मेरे को तो ये डी वाला ऑप्शन बहुत अच्छा लग रहा है, ये लगा दूं मैं तो, लेकिन ये नहीं लगाना है आपको, ध्यान रखना। फिर इसमें क्या आ जाएंगे, देखो जीरो नंबर आ जाएंगे। बच्चे अध्यापक के सामने शैतानी नहीं करते हैं, जीरो नंबर लेना हो तो ए ऑप्शन लगा देना, ठीक है। उसके माँ बाप सम्मानजनक पद की लेना, दो नंबर लेना हो तो ये लगा देना, कौन सा, ये वाला।
और ध्यान रखना तीन नंबर लेने हो तो ये लगा देना और एक नंबर लेना हो तो ये लगा देना। तो ऑप्शन कौन सा लगाओगे आप, ऑप्शन नंबर कौन सा लगाओगे, ऑप्शन नंबर सी लगाओगे। देखो आप अध्यापक का कार्य क्यों करना चाहते हो, आप अध्यापक क्यों बनना चाहते हो, तो इसका कारण है कि हमें अध्यापक में रुचि है साहब, इसलिए हम अध्यापक बनना चाहते हैं। अब मैं चलता हूँ दूसरे प्रश्न की ओर चलता हूँ। दूसरा प्रश्न स्क्रीन पर पेश करता हूँ मैं। देखो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा है दूसरा भी। ये आपसे ये पूछना चाहता है कि शिक्षण है, शिक्षण की परियोजना पद्धति है, शिक्षण की परियोजना पद्धति है क्या है, ये पाठ्य पुस्तक केंद्रित है, शिक्षक शिक्षक केंद्रित है, प्रोजेक्ट केंद्रित है या बालक केंद्रित है, को, कौन सा आएगा इसमें करेक्ट आंसर जल्दी से बता दीजिए मुझे सभी जने, मेरे सभी भाई बहन, मेरे छोटे मित्र, मेरे साथीगण, मेरी बहनें जो घर पे बैठ कर आराम से तैयारी कर रही हैं, वो मेरे को सब आंसर देंगे इसका। कोई भी एक भाई एक भी बहन ऐसी नहीं रहनी चाहिए जो इसका आंसर नहीं दे सके, सब इसके आंसर देंगे। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान देना जब भी मैंने बताया ना आपको कि शिक्षण की बात आ जाए, शिक्षण कार्य कहो चाहे शिक्षण की योजना कहो चाहे शिक्षण की परियोजना को, आपको हमेशा हमेशा क्या लगाना है, बालक केंद्रित लगाना है। क्यों? क्योंकि जब से मनोविज्ञान आया है ना तब से हमारी शिक्षा पद्धति यानी शिक्षा की जो हमारी टीचिंग पद्धति है या हमारी स्टडी पद्धति सिस्टम है, इसको क्या कर दिया है, बाल केंद्रित कर दिया है। ये आपको अच्छे से याद रखना है। अब चल रहा हूँ मैं तीसरे प्रश्न की ओर चलता हूँ। देखो तीसरा प्रश्न स्क्रीन पर आता है आपके कि तीसरा प्रश्न आपसे ये पूछना चाहता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रश्न आया हुआ है, रिपीटेड प्रश्न है। ये कह रहा था प्रश्न नंबर तीन है, एक शिक्षक के रूप में आप अतिरिक्त उत्तरदायित्व लेना लेना किस लिए स्वीकार करते हो। अरे साहब प्रश्न आपसे ये पूछा जाता है कि आप एक मास्टर बन गए हो और आप मास्टर बन गए हो और अतिरिक्त का मतलब होता है कि एक्स्ट्रा कार्य, एक्स्ट्रा कार्य आप लेना क्यों प्रारंभ करते हो, नए अनुभव मिलते हैं, मतलब आप जो अतिरिक्त काम लोगे ना, मतलब अतिरिक्त उत्तरदायित्व लोगे ना, इससे आपको नए अनुभव मिलते हैं। ठीक है साहब, अनुभव तो मिलते हैं, ये बात तो ठीक है। प्रधानाध्यापक क्या होता है, प्रधानाध्यापक जो है आपका ये क्या हो जाए, खुश हो करने के लिए, छात्रों में लोकप्रिय बनने के लिए, प्रशासन को सहयोग करने के लिए। तो जो इसका आंसर ध्यान रखना है, जो इसको आंसर ये लगाओगे उसको देखो प्रधानाध्यापक को खुश करने के लिए अगर काम करोगे ना आप तो आपको जीरो नंबर मिलेगा। अगर आप नए अनुभव के लिए करोगे तो आपको दो नंबर मिलेंगे, और आप छात्रों में लोकप्रिय होना चाहते हो तो एक नंबर मिलेगा। अगर प्रशासन को आप सहयोग करना चाहते हो तब जाके आपको कितने नंबर मिलेंगे, तब जाके आपको तीन नंबर मिलेंगे। ये पूरा फोन भूकंप आ रहा है क्या, हिल क्यों रहा है भाई, चलो ठीक है, तीन नंबर मिल जाएंगे आपको, ठीक है ना, ओके। तो तीन नंबर मिल गए आपको, समझ में आया कि नहीं आया ये चीज़, समझ में आ गई होगी चीज़। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ध्यान रखना, आप शिक्षक के रूप में अतिरिक्त काम करना चाहोगे या अतिरिक्त शिक्षण काम शिक्षण करना चाहोगे या फिर आप अतिरिक्त उत्तरदायित्व लेना चाहोगे प्रशासन के सहयोग करने के लिए, ये प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है, सभी जने इसको रिपीट कर लेना, ठीक है ना। अब चलेंगे साहब हम किस प्रश्न की ओर, चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे। तो चौथा प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, आप पढ़ के मेरे को उत्तर दीजिए। ये प्रश्न चौथा ये कहना चाहता है, आपकी राय में छोटे बच्चों को कितनी आयु में स्कूल भेजना चाहिए। अरे ये प्रश्न भी कोई पूछने की बात है क्या, आपकी इच्छा हो तो भेज दो, कोई ये सोच रहा होगा तो बिल्कुल गलत साहब, ध्यान रखना, ठीक है ना। जब बच्चा बोलने लगे तब भेजना है उसको, जब बच्चे के पढ़ने में रुचि पैदा हो जाए तब भेजना है, जब बच्चा पाँच वर्ष से अधिक आयु का हो जाए तब भेजना है, और तीन वर्ष की आयु के बाद भेजना है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हवा भी नहीं लगेगी और धुआं भी नहीं लगेगा और सौ फीट ऊपर से जाएगा ना, उसकी बात अलग है। फिर इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो बताओ आपको हवा भी लगानी है, धुआं भी लगाना, सब कुछ लगाना है, तो जल्दी से क्या करो, मेरे का इसका आंसर दे दीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं बता दूं आपको, इसका करेक्ट आंसर होगा, कोई सोच रहा होगा कि साहब जब बालक जो है ना ये छः वर्ष का होता है तब इसका कच्ची पहली में एडमिशन करवा देते हैं हम, इसको स्कूल में क्या करते हैं हम भेज देते हैं और उसका पहली में एडमिशन करवा देते हैं। इसका मतलब क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही जाएगा आपका। तो आपके विचार बताता हूँ मैं पहले, आप ये मत सोचना कि सर आप क्या बोल रहे हैं, मैं आप पहले आपके विचार बोलता हूँ फिर मैं मेरे मेरा जो करेक्ट आंसर होता है वो बताता हूँ। तो साथियों ध्यान देना, इसका करेक्ट और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। जब बालक तीन वर्ष का हो जाता है, तीन वर्ष के बाद देखो तीन वर्ष के बाद चार वर्ष आता है, चार वर्ष के बाद पांच वर्ष आता है, पांच वर्ष के बाद छह वर्ष आता है, तो आप तीन वर्ष के बाद कभी भी बालक को स्कूल में भेज सकते हो। तो इसका आंसर समझ में आ गया होगा आपको, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर करेगा उसको तीन नंबर मिलेगा, जो इसको करेगा उसको जीरो नंबर मिलेगा। ध्यान रखना, जब ये करेगा तब उसको एक नंबर दो नंबर मिल जाएगा, और जब बच्चा बोलने लग जाएगा तब एक नंबर ले लेना आप। तो अब मैं चलना चाहूँगा प्रश्न नंबर किसकी ओर चलना चाहूँगा, आपको ये पता तो है ना, ये नंबर मैं देता हूँ, कोई ऐसा नहीं मेरा साथीगण उसको गलत समझ ले, ठीक है ना। अब पांचवें प्रश्न की ओर चलता हूँ साहब। पांचवा प्रश्न स्क्रीन पर आ गया है, ये डोल डोल्टन योजना से लेकर आया है प्रश्न। क्या पूछता है ये तो आप ही बताओगे मेरे को कि डोल्टन योजना क्या है। डोल्टन योजना क्या है जल्दी से बता दीजिए मुझे। डोल्टन योजना क्या है? अल्प आयु के बालकों के लिए उपयुक्त है, बालक केंद्रित नहीं है। अरे नहीं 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 नहीं, इसको तो ऐसा काट दो, ऐसा ऑप्शन आ जाता है कि बालक केंद्रित नहीं है तो भाई ऑप्शन ही खराब है वो तो, मतलब ये ऑप्शन खराब है, इसको तुरंत काटो, सबसे पहले इसी को काटो, ठीक है ना। पाठ्यक्रम को साध्य मानती है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं को स्वीकार नहीं करती, नहीं वाले को हटा दो। ये जो डाल्टन योजना है मैं बता दूं आपको, एक देखो एक, एक कहानी सुनते हैं चलो इसके पीछे। डाल्टन विधि कहाँ से आई, एक अमेरिका की बात बताऊं मैं, एक अमेरिका की एक ऐसी शिक्षिका थी, शिक्षिका का मतलब एक ऐसी मैडम थी, जो वो मैडम क्या है कि जिस स्कूल में पढ़ाने जाती थी ना उसके नाम से, कि उनका नाम था हमारे पारकरिस्ट हेलना मैडम मैम। तो वो हेलना मैम है ना, जहाँ भी पढ़ाने जाते थे ना तो उनको क्या होता था कि जहाँ वो पढ़ाने जाते थे बच्चे दौड़ के उस स्कूल में एडमिशन लेते थे। तो जब ये एक स्कूल में ये मैडम पढ़ा रहे थे ना, तो क्या हुआ कि इन मैम, ये जो मैडम है बहुत बड़े विद्वान थे, मतलब अपने विषय का बहुत ज्ञान था और लोग इनसे काफ़ी प्रभावित होते थे और बहुत अच्छा रिजल्ट देते थे ये। तो इन्होंने एक दिन प्रिंसिपल साहब को जाके बोला कि साहब मैं चाहूँगी ऐसा स्कूल चलेगा। अब प्रिंसिपल साहब ने बोला यार देखो आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, आप हमारे स्कूल की आन हो, मान हो, शान हो, लेकिन आप ऐसा कैसे बोल सकते हो। तो प्रिंस ये इन्होंने प्रिंसिपल साहब को बोला नहीं मैं चाहूँगी ऐसा स्कूल चलेगा। तो फिर प्रिंसिपल साहब ने बोला ठीक है आप नहीं रहोगे तो हमारा स्कूल बंद हो जाएगा, तो आप क्या करो, आप आप चाहोगे ऐसा स्कूल चलेगा। तो इन्होंने कहा कि प्रिंसिपल साहब आपका जो रूम है ना बिल्कुल स्कूल के पीछे होना चाहिए, प्रिंसिपल का जो ऑफिस है बिल्कुल स्कूल के पीछे होना चाहिए, जहाँ पर कोई भी बच्चा मतलब आप किसी बच्चे को देख नहीं सको, मतलब बच्चे बिल्कुल स्वतंत्र होने चाहिए, कमरे ऐसे होने चाहिए जिसमें आप बच्चों को देख नहीं सकते हो, और जब बच्चा उसकी इच्छा होगी तब स्कूल आएगा और जब उसकी इच्छा होगी तब स्कूल जाएगा। तो फिर उन्होंने सोचा यार ये तो मामला फिर डिसमिस हो जाएगा, पूरा मामला ही बिगड़ जाएगा, लेकिन उन्होंने उनकी बात मान ली और ऐसे स्कूल चला। और आज आज यही बात है कि अमेरिका में ऐसे हज़ारों स्कूल चल रहे हैं और उसमें फुल सीटें हो गई, मतलब स्कूल में ऐसे स्कूल हैं उनमें एक भी सीट खाली नहीं रहती है। तो ध्यान देना चाहती हूँ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, हम तो इस पर बात कर लेते हैं। अभी हमारे स्तर पर इतना ही है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ध्यान देना, डाल्टन योजना जो अल्प आयु के बालकों के लिए उपयोगी होती है। अच्छा, अल्प आयु के कितने के लिए, तो ध्यान रखना ये जीरो से लेकर, जन्म से लेकर पाँच वर्ष के जो बालक होते हैं ना, इनके लिए उपयोगी होती है। क्यों उपयोगी होते हैं साहब, तो ये ध्यान रखना डाल्टन विधि का दूसरा नाम है खेल विधि। खेल विधि जो है ना, यही क्या है, डाल्टन विधि है। तो आपको याद रखना है ये प्रश्न, और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब साहब मैं चलना चाहूँगा प्रश्न नंबर छः की ओर चलते हैं। चलो छठा प्रश्न क्या है देखिए, देखते हैं जल्दी से। प्रश्न आपसे ये पूछना चाहता है, थोड़ा मोटा बहुत है तो उसको थोड़ा छोटा कर देते हैं हम। ये देखो छोटा भी हो गया, ये ये लो छोटा हो गया ना, ठीक है। तो प्रश्न क्या पूछा जाता है आपसे, ये क्या आ जाता है रे बार बार, टेक्निकल टीम। तो देखो इसको मैं थोड़ा एक सही कर देता हूँ, ये लो, ठीक है ना। आ, फिर वही बात, यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन दिख नहीं रहा, थोड़ा थोड़ा और छोटा कर देता हूँ। चलो मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। ये क्या कि थोड़ा सेट नहीं हो रहा है, चलो जल्दी से इसको सेट कर लेते हैं। अरे भाई चिपक क्यों गया रे, चल ठीक है सेट हो गया। अब देखते हैं इसको। अब यहाँ पे आ गया, देखो ये बोल रहा है कि शिक्षकों द्वारा अभिभावकों के पास छात्रों की छात्रों की जो है ना मासिक रिपोर्ट, मासिक का मतलब जो उनके हर महीने की रिपोर्ट भेजने से, अब देखो एक टीचर है और अभिभावक का मतलब उसके मम्मी पापा के पास छात्र की हर माह की रिपोर्ट भेजेगा तो उससे क्या होगा, शिक्षक को गप्पे हाँकने का वक्त मिल जाएगा और शिक्षकों को ऐसा कार्य करना पड़ता है जो उन्हें अलोकप्रिय बनाता है। लोकप्रिय का मतलब होता है फेमस, जो लोगों में फेमस हो जाए, और शिक्षकों और अभिभावकों का संबंध बनाता है और छात्रों के प्रति शिक्षक का उत्तरदायित्व तो कम हो जाता है। करेक्ट आंसर जल्दी से रिप्लाई। देखो साथियों इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ना, इसका करेक्ट आंसर जाएगा, ये प्रश्न हमारा छठा है और इसका करेक्ट आंसर जाएगा सी। कौन सा जाएगा, सी का मतलब क्या होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर जाएगा। अगर आप शिक्षक हो और हर महीने उनके अभिभावकों को अपने बच्चे की प्रगति कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसकी रिपोर्ट भेजो। ध्यान रखना चाहता हूँ, अभी इंग्लिश मीडियम में जो ऐसा हो चुका है, इंग्लिश मीडियम के जितने भी स्कूल हैं तो उनके क्या है कि मतलब हर महीने की बालक की जो प्रकृति पत्र, एक आपको भी देखो गवर्नमेंट स्कूल में आपको भी एक प्रकृति पत्र के नाम से दिया जाता होगा, लेकिन आपको छः महीने में दिया जाता था, अब हर महीने में दिया जाता है। इससे क्या होता है, शिक्षकों और अभिभावकों में का संबंध बना रहता है। अब मैं सातवें प्रश्न की ओर चलना चाहूँगा। देखो सातवां प्रश्न इतना बड़ा नहीं है तो उसको क्या थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ये हमारे हाथ की बात है, इनको छोटा बड़ा करना तो हमारे ही खेल हैं, हमारे द्वारा बनाए हुए हैं, तो इनको हम छोटा बड़ा कर ही सकते हैं, इसमें कोई मोटी बात नहीं है। प्रश्न नंबर सातवां जो है ये कहना चाहता है आपसे कि छोटे बच्चों की ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील एवं सक्षम बनाने हेतु हेतु क्या करोगे आप, उनके सक्षम सामग्री रखकर निरीक्षण किया कराएंगे, या फिर क्या करेंगे, उनसे वस्तुओं को उठाने रखने का कार्य कराएंगे, उनको क्रियाशील रखेंगे, उनको कक्षा में शांत बैठने को कहेंगे। अब मेरे को एक बात बताओ, ज्ञानेंद्रिय का मतलब क्या होता है? ज्ञानेंद्रिय का मतलब होता है साहब अपनी त्वचा है, हमारा मुंह, हमारी जीभ है, हमारा क्या है, नाक है, कान है, आँख है, ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं। इनको आप क्रियाशील रखना चाहते हो। क्रियाशील का मतलब होता है कि इनको हिलते रहना चाहते हो, एक जगह स्थिर नहीं रखना, तो आप क्या करोगे, क्रियाशील। तो देखो यहाँ पे क्रियाशील है तो क्या आ जाएगा इसमें, क्रियाशील रखने के लिए ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। और शांत बैठने के लिए कहोगे तो जीरो नंबर मिल जाएगा आपको, ये कहोगे तो तीन नंबर मिल जाएगा। और ध्यान रखना वस्तु को उठाए रखने के लिए कहोगे दो नंबर मिल जाएगा, इसका एक नंबर मिल जाएगा। तो साथियों मैं जब भी आपको teaching aptitude सोल्व करवाता हूँ तो मैं आपको ये भी बताता हूँ कि आपको किस ऑप्शन से कितने नंबर मिलेंगे। जो आपके सिस्टम है ये बहुत अच्छा सिस्टम है कि आप कुछ भी करो ना तो नंबर तो मिलेंगे, चाहे आप गलत करो तो भी नंबर मिलेंगे और सही करो तो भी नंबर मिलेंगे। वो बात अलग है कि किसी को जीरो नंबर मिलता है, आप कुछ भी करते हो किसी को जीरो नंबर मिलता है, किसी को तीन नंबर मिलता है, ये बात अलग है, लेकिन कुछ भी करो आपको नंबर तो मिलेगा, चाहे वो जीरो ही क्यों ना हो, लेकिन नंबर तो मिलेगा। अब मैं चल रहा हूँ प्रश्न नंबर किसकी ओर, तो प्रश्न नंबर हमारा आठवां आ गया है। अच्छा, आठवां प्रश्न आपसे ये पूछना चाहता है कि देखो साहब आपको बताना है कि एक शिक्षक के रूप में आप किस स्थान पर शिक्षण कराना पसंद करोगे। कोई बोलेगा सर मेरे लिए तो देखो साहब मैं तो बोल दूँ हवा महल होगा ना तभी मैं अध्ययन करवाऊंगा, वरना अध्ययन ही नहीं करवाऊँ मैं तो। तो ऐसे भी कोई शिक्षक होते हैं, तो इसलिए आपसे प्रश्न पूछा गया है कि साहब अगर आप एक टीचर हो, शिक्षक हो, तो आप कहाँ पे अध्ययन करवाना चाहेंगे। देखो आजकल के मास्टर हैं ना, ये मतलब ये क्या है कि मतलब पेड़ के नीचे अध्ययन नहीं करवा सकते, जबकि पहले गुरुकुल हुआ था, गुरुकुल हुआ करते थे और वहाँ पे पेड़ के नीचे पढ़ने का इतना आनंद आता था, खुली हवा, शुद्ध वातावरण और धरती पे बैठ के पढ़ने का आनंद इतना अलग था कि हमारी सारी ज्ञानेंद्रियां एकाग्र होकर हमें सारी चीज़ें याद करवा देती थी। अब आज हमें क्या कि स्कूल में इतनी सुविधा मिल गई कि ऊपर छत का पंखा, इधर सामने ब्लैक बोर्ड या ग्रीन बोर्ड या व्हाइट बोर्ड या स्मार्ट बोर्ड, जो भी बोर्ड हो, आजकल टेक्निक के हिसाब से नई नई चीज़ें आ रही हैं। तो जल्दी से इसका आंसर बता दो आप मेरे को। इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों, इसका करेक्ट आंसर होगा, ध्यान देना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ध्यान रखना किसी भी पाठशाला में जहां पढ़ने पढ़ाने का वातावरण हो वहां पर एक शिक्षक पढ़ा सकता है। अपने गांव के स्कूल में क्यों भाई, दूसरे गांव में क्यों नहीं पढ़ा सकता है? पर जहां प्रधानाध्यापक आपके परिचित हो। अच्छा, इसका मतलब आप क्या है कि आप बेईमानी करना चाहते हो। यहाँ पे है कि अपने जिले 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 के उस स्कूल में जहाँ धनी व्यक्ति के बच्चे पढ़ते हो, अरे क्या उनको ट्यूशन बुलाना चाहते हो? ऐसा सब नेगेटिव पॉइंट है। तो करेक्ट पॉइंट क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हम किसी भी पाठशाला में पढ़ा सकते हैं जहाँ पढ़ने पढ़ाने का वातावरण हो। ऐसा नहीं हो कि पास में तो हमारे क्या है कि बहुत बड़ा कारखाना लगा हुआ है, उसके जस्ट दो मीटर पर क्या है स्कूल बना हुआ है और फिर वहाँ पे मशीनों की आवाज़ आ रही है और फिर हम पढ़ा रहे थे, कोई ऐसा ऐसी जगह पढ़ाना नहीं चाहिए हमें, शोर शराबे वाले स्थान पर हमें नहीं पढ़ाना चाहिए।
तो मैं चलता हूँ, अरे ये क्या हो रहा है भाई, ये वापस आ जा, वापस आ जा, जल्दी आ जा, आ गया। चलो ठीक है, अब चलते हैं हम कौन से प्रश्न की ओर। ये आ गया प्रश्न, ठीक है ना। प्रश्न कौन सा आ गया, नौवां आ गया। संचय अभिलेख का अर्थ होता है, अभिलेख का अर्थ होता है साहब पत्थर पर लिखी हुई कोई भी चीज, ठीक है ना। जो भी कोई चीज लिखी हुई होती है ना पत्थर पर, उसको बोलते हैं अभिलेख। अभिलेख का मतलब क्या हो गया, ये पत्थर, पत्थर का मतलब क्या होता है बाटा, बाटा का मतलब क्या होता है शिला, शिला का मतलब क्या होता है चट्टान, ठीक है ना। बहुत सारे नाम बता दिए मैंने आपको। चट्टान पर लिखा हुआ हर एक अक्षर अभिलेख के अंदर आता है, ठीक है। तो संचय अभिलेख का मतलब से क्या होता है, बच्चों के नैतिक स्तर का मूल्यांकन होता है, बच्चों के पूर्ण विकास का पता लगाया जा सकता है, बच्चों के अनुशा बच्चों में अनुशासन रखा जा सकता है, बच्चों की पढ़ाई की प्रकृति का पता लगाया जा सकता है। Correct answer. तो मेरे साथीगण जो भी हैं जिनको पता नहीं है, पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, उनको सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और क्या कर ले। ध्यान रखना नब्बे का आंसर क्या है, नब्बे का आंसर जो भी हो, जैसे मान लो नब्बे का आंसर एफ है तो वो एफ लिख कर मेरे को भेजे। अरे एफ तो है नहीं यहाँ पे ऑप्शन, तो नब्बे का आंसर क्या है, जैसे मान लेते हैं नब्बे का आंसर जो है हमारा क्या है, नब्बे का आंसर हो जाएगा मान लो बी है, तो आप मेरे को बी लिख कर भेजें, ऐसा लिख कर भेजे जरूर, ठीक है ना, सब आंसर भेजें। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, देखो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। संचय अभिलेख से क्या होता है, बच्चों के पूर्ण विकास का पता लगाया जा सकता है। पूर्ण विकास का मतलब होता है पूरा विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसका पता लगाया जा सकता है। अब मैं चलना चाहूंगा दसवें प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न स्क्रीन पर पेश कर दूं। देखो ये ये भी बहुत बड़ा प्रश्न है साहब, इसको भी छोटा करना पड़ेगा। ये क्या है कि जो मोटे आ जाते हैं ना, इसमें माते ही नहीं है साले, बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं। देखो तो इसको क्या कर देते हैं हम, थोड़ा छोटा कर देते हैं। छोटा करना हमारे हाथ की बात है। तो क्या आ गया, देखो ये आ गया प्रश्न नंबर दस आ गए। प्रश्न नंबर दस जो आ गया ना, ये आ गया कि अध्यापक का वास्तविक लाभ तब होता है जब शिक्षक गृह गृह कार्य की नियमित जांच करे और क्या करे, छात्रों को तदनुसार अंक दे दे। मतलब तदनुसार का मतलब होता है साहब कि जैसे ही वो क्या करे, जैसे ही वो मतलब गृह कार्य चेक करे उसके तुरंत बाद क्या दे दे, नंबर दे दे। छात्रों को उनकी गलतियों का रिकॉर्ड रखें ताकि जरूरत पड़ने पर उनके माँ बाप के सामने रिकॉर्ड पेश किया जा सके। छात्रों को उनकी गलतियां बताता रहे, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दें। मेरे सभी साथीगण, मेरे भाई बहन, मेरी बहनें, मेरे भाई जो घर पे बैठ के आराम से तैयारी कर रहे हैं इस कोरोना के काल में, कोरोना बीमारी जो कि अब आपके परीक्षा को मतलब काफ़ी विचलित कर दिया इसने, लेकिन अब आपकी परीक्षा फाइनल हो चुकी है, नियत तारीख पर आपकी परीक्षा होगी। आप किसी प्रकार का कोई टेंशन ना ले और अपनी तैयारी को बहुत दृढ़, सुदृढ़, कठोर बना ले। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। छात्रों को उनकी गलतियां बता दे, बताता रहे। वही अध्यापक एक अच्छा अध्यापक होता है। अध्यापक को तभी वास्तविक लाभ होता है जब छात्र ने जो भी गलती की तुरंत प्रभाव से उसकी गलती को बता दिया जाए। अब साहब चलते हैं हम प्रश्न नंबर कौन से प्रश्न की ओर चलता हूँ, तो मैं चल रहा हूँ अब प्रश्न हम आपके सामने आगे हो। देखो ये प्रश्न आ गया, कौन सा प्रश्न आ गया साहब? ग्यारहवा। ये कहना चाहता है आपको कि अध्यापक का वास्तविक कार्य क्या है। अरे अध्यापक का वास्तविक कार्य पढ़ाएगा और क्या करवाना चाहते हो आप अध्यापक से, क्या करवाना क्या चाहते हो? मतलब यार गजब गजब के प्रश्न लेके आ जाते हो आप। तो देखो अध्यापक है, अध्यापक का वास्तविक कार्य क्या है? तो छात्रों को पढ़ने में लगाना, छात्रों को पढ़ने के लिए प्रेरित करना, छात्रों की पर, प्रतिभा का सर्वोन्मुखी विकास करना, छात्रों की परीक्षा पास करने के योग्य बनाना। अरे कौन सा ऑप्शन होगा, जल्दी से कमेंट करें। इसका करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखना साथियों, वही अध्यापक सही कार्य करता है, वही अध्यापक का वास्तविक कार्य होता है जो छात्रों में क्या कर सके, छात्रों की प्रतिभा को सर्वोन सर्वो सर्वोन्मुखी का मतलब होता है सभी तरह से विकास कर सके, ठीक है ना। सर्वोन्मुखी का मतलब क्या होता है? सर्वोन्मुखी का मतलब होता है साहब सभी तरह से विकास कर सके। अब मैं चल रहा हूँ प्रश्न नंबर कौन से, प्रश्न नंबर बारह की ओर। जो भी मेरे साथीगण बोर हो रहे हो मेरे से तो मेरे को कमेंट करके बोल देना, अभी मैं क्या कर दूंगा, बोर और ज़्यादा बोर कर दूंगा आपको, इसलिए बोर होना ही नहीं है। एग्जाम बहुत नज़दीक है, इसलिए बिल्कुल करेक्ट तैयारी करनी है। और आपको प्रश्न कैसे लग रहे हैं कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताने हैं। तो देखो प्रश्न क्या कहना चाहता है, प्रश्न नंबर ये कहना चाहता है आपके कि शिक्षक को अपने छात्र छात्रों हैं, शिक्षक है, शिक्षक है अपने छात्रों को नाम जानना चाहिए, इसका मुख्य लाभ क्या है? नाम जानना चाहिए। छात्र गलत कार्य करने से डरेंगे, छात्रों के साथ शिक्षक का संबंध बढ़ेगा, छात्र अनुशासित रहेंगे सभी। तो किसी किसी मेरे भाई बहन को लग रहा होगा कि ये सभी हो सकते हैं, लेकिन देखो साहब मैं बता दूं आपको, ये ऑप्शन बहुत खतरनाक होता है, आप सोच समझ के सिलेक्ट करना। इसका जो करेक्ट आंसर जाएगा ये जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी को जाएगा। बी को क्यों जाएगा? क्योंकि देखो जैसे मैं आपका नाम जानता हूँ, आपका नाम क्या है? रामी बाई है। मैं नाम जानता हूँ आपका क्या नाम है, आप ये रामी बाई हो। देखो ये रामी बाई बना देता हूँ मैं, ये रामी बाई बहुत सुंदर है, ये रामी बाई बना दी मैंने, ठीक है ना। ये रामी बाई बना दी, इसके आंखें भी बना देता हूँ मैं, ये आंखें बना दी, ये नाक बना दिया, ये इसका कान भी बना देते हैं, चलो इसके, ये इसके कान बना दिए मैंने। ये रामी, ऐसे इसका हाथ भूल गया तो हाथ भी बना देता हूँ। देखो ये रामी बाई के हाथ है, ये इसके पैर है। तो मतलब ये रामी बाई है, इसका मैं नाम जानता हूँ, तो इससे क्या होगा, रामी बाई और शिक्षक, मान लो मैं शिक्षक हूँ तो हमारे संबंध क्या बढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि जब भी मेरे को कोई काम पड़ेगा तो मैं बोलूँगा रामी भाई इधर आ और पानी का लोटिया भर के लेकर आ जाए। ये बात बिल्कुल ध्यान रखना, नेगेटिव पॉइंट है। कभी भी आप शिक्षक को अपना मतलब छात्रों को अपना पर्सनल काम मतलब नहीं करवा सकते हो, पर्सनल काम स्वयं करें, ठीक है ना। तो नेगेटिव पॉइंट भी मैं साथ साथ में ले रहा हूँ आपके लिए। अब मैं चलता हूँ प्रश्न नंबर किसकी ओर, प्रश्न नंबर चल रहा हूँ मैं, प्रश्न नंबर आपके सामने आ चुका है साहब। प्रश्न कौन सा है, तो ये प्रश्न है तेरहवा। देखो क्या कहना चाहता है, आप अपनी कक्षा के छात्रों द्वारा पूछे गए प्रश्नों का स्वागत करेंगे। अच्छा, प्रश्नों का भी स्वागत होता है क्या? मैंने तो सोचा था इंसान का ही स्वागत होता है, यहाँ तो प्रश्नों का स्वागत हो रहा है। तो देखो क्या कब करेंगे, कक्षा शिक्षण के दौरान ही, बीच बीच में, अगले दिन, या फिर कब करेंगे, अगले दिन, कक्षा शिक्षण के पहले, या फिर क्या जाएगा कक्षा शिक्षण के अंत में, बाद में, कब करोगे? तो ध्यान रखना इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो जाएगा हमारे ऑप्शन नंबर किसको जाएगा। तो मेरे मेरे साथी गणों को मैं पहले भी बोल चुका, अभी बोल रहा हूँ, आंसर अगर तेरह का आंसर ए है तो देखो समय की बचत हो जाएगी, तेरह ए लिख के भेज दो जल्दी से मेरे को, ताकि मेरे को पता तो चल सके कि आपके मेरे विद्यार्थी जो है अभी मतलब कितने गहरे पानी में है, या फिर पेंदे पे बैठे हुए हैं, या थोड़ा बहुत गहरे पानी में है, ताकि मैं उनको पकड़ के बाहर तो निकाल सकूँ। तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि कक्षा शिक्षण के दौरान ही बीच बीच में बता सके, ठीक है। चौदहवें प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। चौदहवां प्रश्न स्क्रीन पर आने वाला है आपके लिए, आ चुका है चौदहवां प्रश्न कि अपने छात्रों को समझाने के लिए शिक्षक को किस बात का ज्ञान होना चाहिए। अपने छात्रों को समझाना है और शिक्षक को किस बात का ज्ञान होना चाहिए। तो बाल मनोविज्ञान का बालक कैसा कैसे सीखता है, बालक की रुचियां एवं प्रवृत्तियां सभी। तो इसका तो सभी जने सभी जने करेक्ट आंसर दे ही देंगे मेरे को। मैंने प्रश्न का उत्तर भी बता दिया, देखो प्रश्न का मैंने उत्तर बता दिया, जिसको पता नहीं चला है वो आप पता कर ले। देखो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ध्यान रखना बाल मनोविज्ञान का मतलब होता है साहब, जब तक आप बालक के मन को नहीं जानोगे तब तक आप अच्छे से बालक को नहीं समझा सकते हो। ध्यान रखना, मैं जब भी क्लास में पढ़ाने जाता था तो बच्चे यही कहते थे कि गुरुजी जो आप पढ़ाते हो ये हमें समझ में आता है। इसका कारण यही था कि हम पहले बालक को पढ़ते थे कि बालक को किसकी आवश्यकता है और बालक को क्या चाहिए, ये बात मैं जानता था। उसके बाद में मैं ये प्रश्न करता था कि बालक क्या सीखना चाहता है। अगर कोई बालक सीखना चाहता है मान लो क्या हिंदी, और मैं उसको सिखा रहा हूँ, बताओ फ्रेंच भाषा सिखा रहा हूँ, तो क्या वो सीखेगा? वो घंटे ही नहीं सीखेगा वो। इसलिए बालक क्या सीखना चाहता है ये भी, या कैसे सीखता है ये भी ध्यान रखना चाहिए, और उसकी अभिवृत्ति क्या है। बालक की इच्छा हो रही डांस करने की और आप उसको सिखा रहे हो, तो बताओ बालक सीख पाएगा क्या? कभी नहीं सीख पाएगा वो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अब साहब चलते हैं हम प्रश्न नंबर किसकी ओर चलेंगे, प्रश्न नंबर चलेंगे पंद्रह की ओर। तो ये पंद्रहवां प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। देखो पंद्रहवां प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है कि यदि किसी शिक्षक को मनोविज्ञान का ज्ञान न हो तो वो क्या हो जाएगा, वो मतलब शिक्षक है या नहीं है फिर। तो ध्यान रखना, यदि मनोविज्ञान का मतलब होता है हमारे मन का जो विज्ञान होता है ना, मनोविज्ञान का मतलब यही होता है कि हमारे मन का विज्ञान। और मन का विज्ञान क्या होता है साहब, तो मन को जो मन को जानने वाला विज्ञान होता है उसे हम मनोविज्ञान कहते हैं। तो अब ध्यान देना, इसमें देखो क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगी कि छात्रों के विकास हेतु अनुकूल परिस्थितियां पैदा नहीं कर पाएगा, छात्रों के मन की बात नहीं जान सकेगा, पाठ्य विषय को मनोविज्ञान के साथ नहीं जोड़ पाएगा, और फिर आ जाएगा कि छात्रों की प्रतिभा का मूल्यांकन नहीं कर पाएगा। तो करेक्ट आंसर जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, प्रश्न कैसे लग रहे हैं मेरे सभी बहनें, मेरे सभी भाई कमेंट जरूर करेंगे, कोई भी ऐसा नहीं रहना चाहिए जो कमेंट नहीं करेगा, ठीक है ना। तो जल्दी से इसका कमेंट कर दीजिए। देखो प्रश्न नंबर पंद्रह का जो है ना आंसर करेक्ट हो जाएगा, answer number option number C sorry A जाएगा। क्या जाएगा कि जिस टीचर को मनोविज्ञान का ज्ञान नहीं है ना, छात्रों के विकास हेतु अनुकूल परिस्थितियां पैदा नहीं कर पाएगा वो। अब साहब सोलहवें प्रश्न की ओर चलता हूँ। तो देखो सोलह प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, सोलह प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। ये बोल रहा है कि छोटे बच्चों को कोई विषय वस्तु याद कराने का आप सबसे अच्छा उपाय समझते हैं। मन ही मन समझ समझ मतलब मन ही मन समझ लेना, दिमाग में बैठा लेना, बार बार दोहरा कर याद कराना, ध्यान ध्यान से याद कराना। तो साहब ऑप्शन बहुत खतरनाक है, जल्दी से इसका उत्तर दे दो, नहीं तो ये प्रश्न जो है ना इसके ऑप्शन ऐसे है कि ये 200 फीट ऊपर जा सकता है। 200 फीट ऊपर से जाएगा तो बताओ आपको हवा लगेगी ना धुआं, और आप सोचोगे कि गुरुजी क्या हो गया है, तो ना तो आपको हवा लगानी है ना धुआं लगाना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर मैं बता दूं आपको। चलो प्रश्न नंबर 16 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बार बार दोहरा कर याद करना, बार बार दोहरा कर याद करना, ये बात, ये क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब अब मैं चल रहा हूँ प्रश्न नंबर किसकी ओर, प्रश्न नंबर 17 की ओर चल रहा हूँ मैं। अरे बाबा ये क्या हो रहा है, बार बार वापस आ, जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ, बच्चे वेट कर रहे हैं, वापस आ गया देखो ये। तो चलो सत्रहवां प्रश्न आ गया, सत्रहवां प्रश्न स्क्रीन पर पेश कर देता हूँ मैं। ये बोलना चाहता है कि छोटे बच्चों को पाठशाला में एक ही अध्यापक पूरे समय तक पढ़ाता है, क्या आप उससे लाभप्रद मानते हैं? अरे देखो साहब ऐसा होता है जैसे गांव में अभी स्कूल है ना, तो एक स्कूल में कितने मास्टर हैं बताओ? एक स्कूल में दो मास्टर हैं। एक स्कूल पहली से पाँचवीं तक का स्कूल है, पहली से लेकर पाँचवीं तक का स्कूल है और इसमें दो मास्टर लगे हुए हैं। अब बेचारे एक दिन क्या हुआ कि एक मास्टर के काम आ गया। अब बताओ एक से पाँचवीं तक तो क्लास हैं, मतलब पाँच तो क्लासें हैं और मास्टर बचा कितना, एक। अब वो मास्टर क्या करेगा बताओ, पूरे दिन भर क्या करेगा? पूरी सभी क्लासों को एक क्लास में बिठा देगा और पूरे दिन भर सबको पढ़ाता रहेगा। तो ऐसे में क्या होगा, ध्यान रखना, ऐसे में क्या होगा, बच्चा बोलेगा गुरुजी मैं पानी पिया हूँ, अब बोलेगा अरे बैठ जा चुपचाप, कहीं पे नहीं जाना है। तो इससे क्या संकेत मिल रहा है, ये ध्यान रखना। उबाऊ, उबाऊ का मतलब क्या हो रहा है कि बच्चे बोर हो रहे हैं, तो इसका ये संकेत है। अब मैं साहब अठारहवें प्रश्न की ओर चलना चाहूँगा। अठारहवां प्रश्न स्क्रीन पर पेश कर देता हूँ मैं जल्दी से। ये अठारहवां प्रश्न आ चुका है, देखो अठारहवां प्रश्न आ चुका है। कोई छात्र पुस्तक पढ़ते समय आंखों पर बहुत दबाव डालता है, आप उसकी कठिनाइयों को क्या मानते हैं, जल्दी से बताइए। ये उसकी आदत हो सकती है। और ध्यान रखना क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दीजिए आंसर। तो मेरे सभी बहन, मेरे साथीगण, भाई, जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये मैं रोज़ बोलता रहूँगा जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे, इसलिए एक बार सब्सक्राइब कर लो, आपकी भी बीमारी खत्म, मेरी भी बीमारी खत्म। और वीडियो को लाइक जरूर करें, देखो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करना ही सही, और अच्छा नहीं लग रहा तब भी लाइक करोगे आप, क्यों? क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप मेरे लिए मेहनत करोगे। तो देखो इसका करेक्ट आंसर जो आ जाएगा, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा उसकी आंखें कमजोर हो सकती है, इसलिए तो आंखों को बार बार टिम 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 कर रहा है। टिम टिम का मतलब होता है जैसे टम टिमाना, तारे का टिम टिमाना होता है ना, ऐसे। सब चलता हूँ मैं उन्नीसवें प्रश्न की ओर। उन्नीसवां प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, थोड़ा मोटा बहुत है तो उसको थोड़ा फोरा हो जा भाई तू, ये फोरा हो गया। देखो फोरा का मतलब होता है छोटा कर दिया हमने, ठीक है। अब साहब इसका आंसर देना है आपको। देखो यदि स्कूल में पूरे समय तक बच्चों को शिक्षा कार्यक्रमों में पूरी तरह व्यस्त रखा जाए तो आपके ख्याल में, ख्याल से कौन सी समस्या पैदा हो सकती है? PTET में आया हुआ प्रश्न है साहब, पीटे PTET में क्या हुआ, आया हुआ प्रश्न है, कौन सी समस्या पैदा हो सकती है? तो उन्नीसवें का जल्दी से आंसर बता दीजिए मुझे।
तो साथियों ध्यान रखना, इसका करेक्ट और करेक्ट और करेक्ट आंसर जो होगा ना ये होगा अनुशासनहीनता पे। अच्छा, कौन सी समस्या पैदा नहीं होगी, ध्यान रखना, मैंने भी प्रश्न को थोड़ा गलत पढ़ लिया। समस्या पैदा नहीं होगी। अच्छा, बहुत शानदार प्रश्न है साहब, बहुत चालू प्रश्न निकला है, तो हम तो इसको सरल मान रहे थे। ये बोल रहा साहब कि स्कूल में पूरे समय तक बच्चों को शिक्षा कार्यक्रमों में पूरी तरह व्यस्त रखे, आपके ख्याल से कौन सी समस्या पैदा नहीं होगी? अरे बाबा नहीं होगी, कौन सी नहीं होगी? तो ध्यान रखना, आप पूरे दिन भर उनको व्यस्त रख रहे हो तो बताओ अनुशासनहीनता पैदा हो ही नहीं सकती, क्योंकि बच्चे अनुशासन में रहेंगे। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो है बीसवां प्रश्न आ चुका है। बीसवां प्रश्न क्या कहना चाहता है कि हमारे देश के संविधान में किसके लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है? सभी छात्रों के लिए, सभी नागरिकों के लिए, सभी छात्र एवं प्रौढ़ों के लिए, चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए, कौन से लिए? तो इसका करेक्ट और करेक्ट और करेक्ट आंसर हो जाएगा कि हमारे जो संविधान है इसमें चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क रखी गई है। तो साहब ये थे आज के बीस प्रश्न, कैसे लगे? अच्छे लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और क्या करें, और मैं बताता हूँ, डब जाओ आप। और क्या करना है आपको, देखो और करना है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और एक जना जो भी इस वीडियो को देख रहा है कम से कम अपने दस मित्रों के साथ, कम से कम, अधिक से अधिक तो आप भले दस हज़ार के साथ शेयर करो, लेकिन कम से कम दस विद्यार्थियों के साथ तो शेयर करने की कसम खा के जाओ मेरे से कि मैं आज गुरुजी ये वीडियो पूरा हो जाए इसके बाद में दस जनों को तो शेयर करूंगा ही करूंगा, चाहे कैसे भी करूंगा, चाहे कॉल करूंगा, चाहे व्हाट्सएप करूंगा, चाहे फेसबुक करूंगा, लेकिन दस जनों को तो शेयर करूंगा ही करूंगा। तो आप शेयर करोगे पूरी उम्मीद है। वंदे मातरम, जय सिया राम।